सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सकें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो फाइनली सैमसंग ने आज A10s के लिए Android 11 based One UI 3.1 का कोर वर्जन रोल आउट कर दिया है A10s के लिए। बात करें अपडेट फाइल की तो 1393.25 MB का अपडेट है। जुलाई 2021 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाता है दोस्तों। तो आज की इस वीडियो के अंदर इस अपडेट का मैं फुल रिव्यू दूंगा, जानेंगे कि क्या कुछ नए फीचर्स और इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं सैमसंग A10s में Android 11 update आने के बाद। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 200 लाइक, 200 लाइक आप लोग पूरा करवा दीजिएगा। और चैनल पे अगर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि 90% जो मेरे व्यूअर्स हैं वो मेरी वीडियोस को लगातार देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं tech dost piyush. तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो शुरुआत करते हैं लॉक स्क्रीन से दोस्तों। तो लॉक स्क्रीन कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों। और अगर आप क्लॉक पे टैप करते हैं तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस भी देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। इसके अलावा आप इसके विजिट्स को कस्टमाइज कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट इम्प्रूवमेंट की, तो नेक्स्ट इम्प्रूवमेंट है होम स्क्रीन में। जब आप किसी एप्लीकेशन पे लॉन्ग टैप करते हैं तो यहाँ पर जो ऑप्शंस आ रहे हैं वहाँ पर सैमसंग ने ब्लर इफेक्ट को ऐड कर दिया है दोस्तों। इसके अलावा सैमसंग ने ऐप ड्रॉवर में भी ब्लर इफेक्ट को ऐड कर दिया है और रिसेंट टैब में भी सैमसंग ने ब्लर इफेक्ट को ऐड कर दिया है कुछ इस तरह से। इसके अलावा बात करें नोटिफिकेशन पैनल की, तो नोटिफिकेशन पैनल कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर भी सैमसंग ने इम्प्रूवमेंट्स किया है, जो नोटिफिकेशन पैनल है उसको ट्रांसपेरेंट कर दिया गया है दोस्तों। इसके अलावा बात करें सेटिंग्स की, तो सेटिंग्स के यूआई को सैमसंग ने चेंज कर दिया है, कुछ इस तरह से आपको यूआई देखने को मिल जाता है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं फीचर्स के बारे में जो कि सेटिंग्स में आपको देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। तो सबसे पहला फीचर है साउंड्स एंड वाइब्रेशंस में दोस्तों। यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन देखने को मिलेगा जो कि है कॉल वाइब्रेशन पैटर्न। तो यहाँ पर आप कॉल के वाइब्रेशन पैटर्न को चेंज कर सकते हैं। जो कॉल आता है इनकमिंग कॉल, तो उस समय जो वाइब्रेशंस रहता है उसको आप चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा आप नोटिफिकेशंस के भी वाइब्रेशंस पैटर्न्स को चेंज कर सकते हैं दोस्तों, और वाइब्रेशंस की इंटेंसिटी को आप
कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर की, तो नेक्स्ट फीचर है सिस्टम साउंड वाइब्रेशन कंट्रोल। तो पहले सिर्फ आप सिस्टम के साउंड को कंट्रोल कर सकते थे, लेकिन अब आप वाइब्रेशंस को भी कंट्रोल कर सकते हो दोस्तों। ये भी न्यू फीचर ऐड हुआ है OneUI 3.1 update आने के बाद। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर की, तो नेक्स्ट फीचर है नोटिफिकेशंस का दोस्तों। नोटिफिकेशंस का एक अलग सेक्शन दिया गया है। अब आप नोटिफिकेशंस को भी कस्टमाइज कर सकते हो। यहाँ पर आप ब्रीफ या डिटेल्ड रख सकते हो। अगर आप ब्रीफ रखिएगा तो कुछ इस तरह से नोटिफिकेशन शो होगा, अगर डिटेल्ड रखिएगा तो कुछ इस तरह से नोटिफिकेशन शो होगा दोस्तों। इसके अलावा आपको एज लाइटिंग फीचर देखने को मिल गया है दोस्तों, जो कि आपको नए इफेक्ट्स भी देखने को मिल गए हैं। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर की, तो नेक्स्ट फीचर है डिस्प्ले में। तो सबसे पहला तो फीचर है आई कंफर्ट शील्ड। तो ये जो फीचर है ये ब्लू लाइट फिल्टर का एक अपग्रेडेड वर्जन है दोस्तों, और भी अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया गया है। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर की, तो नेक्स्ट फीचर है एज पैनल का दोस्तों। तो एज पैनल में भी सैमसंग ने ब्लर इफेक्ट को ऐड कर दिया है। कुछ इस तरह से आपको एज पैनल देखने को मिलता है। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर की, तो नेक्स्ट फीचर है वॉलपेपर्स में। तो यहाँ पर आपको डायनेमिक लॉक स्क्रीन देखने को मिल गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर की, तो नेक्स्ट फीचर है प्राइवेट शेयर, जो कि है बायोमेट्रिक्स एंड सिक्योरिटी में। यहाँ पर आप कोई भी डाटा, कोई भी फोटो, कोई भी वीडियो को प्राइवेट शेयर कर सकते हो। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर की, तो नेक्स्ट फीचर है एडवांस्ड फीचर्स में। पहला फीचर है continue apps on other devices, तो ये फीचर न्यू ऐड हुआ है। इसके अलावा मोशन एंड जेस्चर्स में सैमसंग ने एक और फीचर ऐड किया है, जो कि है double tap to turn on screen, double tap to turn off screen. तो ये काम कैसे करता है मैं आपको बताता हूँ। जब आप इन दोनों ऑप्शंस को ऑन कर देंगे तो आपके डिवाइस का अगर स्क्रीन ऑफ होगा तो डबल टैप कीजिएगा तो ऑन हो जाएगा, और अगर आपके डिवाइस का स्क्रीन ऑन होगा तो डबल टैप कीजिएगा तो ऑफ हो जाएगा। ये न्यू फीचर ऐड किया है सैमसंग ने OneUI 3.1 update आने के बाद। इसके अलावा सैमसंग ने वन हैंडेड मोड में भी इम्प्रूवमेंट किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर भी ब्लर इफेक्ट को ऐड कर दिया गया है। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर की, तो नेक्स्ट फीचर है फ्लोटिंग नोटिफिकेशंस।
तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। एक तो आप चाहे तो ऑफ कर सकते हैं, एक है बबल्स और एक है स्मार्ट पॉपअप व्यू। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसे यूज कर सकते हैं। बात करें नेक्स्ट फीचर की तो नेक्स्ट फीचर है स्वाइप टू कॉल और टेक्स्ट। तो ये फीचर बहुत पहले से अवेलेबल है दोस्तों। जब आप किसी को कॉल करते हैं तो लेफ़्ट स्वाइप कीजिएगा तो कॉल हो जाएगा, राइट स्वाइप कीजिएगा तो मैसेज हो जाता था दोस्तों। तो इस फीचर को आप ऑफ नहीं कर सकते थे दोस्तों, ये हमेशा ऑन ही रहता था। लेकिन सैमसंग ने अब इसे ऑफ करने का भी ऑप्शन दे दिया है दोस्तों। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर की तो सैमसंग ने यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी के लेआउट को चेंज कर दिया है। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर की तो नेक्स्ट फीचर है रिमोट सपोर्ट। इसके अलावा बात करें कुछ और फीचर्स की जो सैमसंग ने एप्लीकेशंस में किए हैं तो सबसे पहला फीचर है कॉल बैकग्राउंड का दोस्तों, जो कि सैमसंग ने फ़ोन्स एप्लीकेशन में किया है। तो सबसे पहले तो आपको फ़ोन्स एप्लीकेशन में जाना है, उसके बाद थ्री डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग्स में जाना है। यहाँ पर आपको कॉल बैकग्राउंड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा दोस्तों। आप अपने अकॉर्डिंग जो बैकग्राउंड है उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट फीचर है call display while using apps. तो यहाँ पर सैमसंग ने इसके लेआउट को चेंज कर दिया है। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर की तो मैसेजेस ऐप में रिसाइकिल बिन को ऐड कर दिया गया है। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर की तो गैलरी में सैमसंग ने कुछ इम्प्रूवमेंट्स किए हैं, जो ऑप्शंस रहते हैं उसको नीचे की साइड कर दिया गया है दोस्तों। इसके अलावा फ़ोटो एडिटर में भी सैमसंग ने कुछ चेंजेस किए हैं। बात करें नेक्स्ट फीचर की तो नेक्स्ट फीचर है क्लॉक में दोस्तों। तो यहाँ पर सैमसंग ने एक फीचर दिया है सेट बेड टाइम। तो आप अपने अकॉर्डिंग अपने सोने का समय और उठने का समय यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और जब आप इस फीचर को इनेबल कीजिएगा तो आपका जो स्क्रीन है सोते समय वो ब्लैक एंड वाइट हो जाएगा दोस्तों। इससे जो बैटरी बैकअप है वो और भी ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगा। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट फीचर की तो नेक्स्ट फीचर है माई फाइल्स में। तो माई फाइल्स में भी कुछ चेंजेस किए हैं सैमसंग ने। इसके अलावा वॉल्यूम पैनल को कम्प्लीटली चेंज कर दिया गया है इस अपडेट के बाद। साथ ही आपको एक गैलरी में ऑप्शन देखने को मिल गया है जो कि है रिमूव
लोकेशन डाटा, तो आप कोई भी फ़ोटो शेयर करते हैं तो उसके लोकेशन को आप रिमूव कर सकते हैं। ये न्यू फीचर ऐड हुआ है One UI 3.1 के बाद। बाकी और भी काफ़ी सारे फीचर्स और इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं इस अपडेट में, जिसके बारे में मैं डेडिकेटेड वीडियो लाऊंगा जिसमें मैं आपको फुल रिव्यू दूंगा दोस्तों। तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि 91% जो मेरे व्यूअर्स हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं किए हैं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।